नमस्ते दोस्तों, आज सुनिए डॉक्टर सूर्यबाला जी की लिखी हुई कहानी कहाँ तक। तो प्रस्तुत है उनकी लिखी हुई कहानी कहाँ तक। कहानी के आरंभ में लेखिका ने कहानी की प्रस्तावना देते हुए अपने विचार व्यक्त किए हैं और उसके बाद कहानी आरंभ की है। अपने एक पुराने परिचित परिवार के साथ रहते हुए मैंने ये महसूस किया था कि बच्चे, खासतौर से किशोर वय के, आधुनिक रंगों में रंगी अपने लुक के प्रति अति सजग माँ को अंदर से पसंद नहीं करते। इस उम्र तक आते आते वे अपने माता पिता में एक सहज परिपक्वता और गरिमा तलाशने लगते हैं, चाहे वह कितने ही आधुनिक परिवार के क्यों ना हों। लेकिन दूसरी तरफ एक अति महत्वाकांक्षिणी स्त्री रीतिथि उम्र के एहसास को इन्हीं वाय, छद्म और चकाचौंध में डुबो देना चाहती है। हम अपने प्रति इतने कॉन्शियस और लिप्त रहते हैं कि बढ़ते बच्चों के मनोभावों को टटोल ही नहीं पाते। और सबसे बढ़कर आज की भोग संस्कृति का तर्क कि अपने ढंग से जीने का अधिकार तो सबको है, कौन नहीं उम्र से कम दिखना चाहता। पीछे छूटती उम्र और आगे बढ़ती दुनिया, दोनों को शक्ति भर पकड़ रखने की ललक किसमें नहीं होती। हम सिर्फ बच्चों के लिए ही क्यों जिएं, सुख और भोग सबके लिए है। वो गया जमाना था जब अपनी उम्र बिना महसूस ही गुजारी जाती थी। तर्क अपनी अपनी जगह सही हैं, लेकिन ये तर्क भी कहीं ठोकर खा ही जाता है और धीरे से कोई कह जाता है, बस जी लिए हम, वापस जाओ, अब जीवन दूसरों का है, उन्हें सौंप, वापस जाओ। हाय मिनी, ब्रेकफास्ट तैयार है। Coming mummy. टेबल पर मम्मी अपने टोस्ट पर शहद की पतली सी तह लगा रही थी। ये क्या मम्मी, ऐसा भी रिड्यूस होने का क्या क्रेज़? देखना तुम कुछ ही दिनों में कमज़ोर फील करने लगोगी। Oh no dear, don't you see, waist पर फैट होती जा रही हूँ। व्हाट नो डियर, ऐसा ही वेट कम करने के पीछे पड़ोगी, you would look like a desert, बिल्कुल छिपकली जैसी दिखाई दोगी। मम्मी ने चेहरे पर कोई भाव आने से पहले ही उसे रोक लिया। फिर होठों के कोनों को नैपकिन से तराश कर पापा से बोली, सी सोम, मिनी मेरा कितना ख्याल करती है। श्योर, हाँ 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 श्योर। पापा सिगार मुंह से निकाल कर बोले। फिर ओके डार्लिंग एक्सक्यूज़ मी कहते कहते उठ गए टेबल से। पापा मुस्कुराते मुस्कुराते कंधों पर थोड़े झुके झुके से चले जा रहे थे। मम्मी ने मुस्कुरा कर बाय किया। पापा का छड़ी लेकर ठक ठक करते चले जाना, पीछे की थोड़ी घुटी चांद पर खिचड़ी बालों का लहराना, मम्मी का सिर्फ टोस्ट के साथ ब्लैक कॉफ़ी सिप करते जाना और सवालों का दिमाग में फन काढ़ कर उठते जाना। एक के बाद एक असंख्य सवाल जिनके जवाब ढूँढने में वो उतने ही नए सवालों को ईजाद कर लेती है। इतना ही क्यों, किस्से कहानियों में पढ़े हुए रहस्य, रोमांच और सेक्स के सवाल भी उन सवालों से मिलकर गुत्थम गुत्थी करते रहते हैं। मजबूत सवाल गुर्राते रहते हैं, कमज़ोर सवाल छटपटाते रहते हैं और इसी बीच कहीं मम्मी कुछ पूछ लेती हैं तो वो एकदम हतबुद्धि सी चौंक जाती है। पापा हर बात पर बिला वजह मुस्कुराते रहते हैं, बिना पूरी बात सुने जल्दी में श्योर श्योर कह देते हैं। मम्मी की हर साड़ी और लो से लो कट ब्लाउज़ की उसी पुराने घिसे पिटे ढंग से प्रशंसा करते रहते हैं। मम्मी को एक छींक भी आती है तो डॉक्टर राव को भागकर फ़ोन करते हैं, हकला हकला कर रोग के लक्षण बताते हैं। पार्टियों में, फंक्शनों में बीसियों बार डार्लिंग डार्लिंग कहकर मम्मी का मिजाज पूछ लिया करते हैं। मम्मी के कटे बालों पर उसे भी शुरू से नाच था। पंद्रह साल पहले जब मम्मी शिमला गईं तो कंधे तक बाल कटा कर आईं। दूसरे साल गर्मियों में पर्म कराए थे, फिर दो साल बाद पूरे बॉब्ड। पिछले चार सालों से इटालियन स्टाइलिश ही थे। सेट कर दो तो अंदर के तमाम सफ़ेद बाल दिखाई नहीं देते। बचपन में अक्सर सड़क पर बाजार कहीं कोई साथ की सहेली दिख जाती और बाद में स्कूल में पूछती, कौन थी तुम्हारे साथ मिनरवा? तो वे बड़े गर्व से उत्तर देती, वो शॉर्ट हेयर वाली, माय मम्मी। और भी छुटपन में जब थर्ड फोर्थ क्लास में पढ़ती थी तो साथ में नन्हे लड़के लड़कियों को बुला बुला कर दिखाती, वे जो कटे बालों वाली हैं ना, जो हाई हील सैंडल पहने हैं ना, जो स्लीवलेस ब्लाउज पहने हैं, वही है मेरी मम्मी। ऐसे माहौल में बुआ जी जब भी एक आध हफ्ते रहने के लिए आती तो मम्मी को अजीब सी झेप महसूस होती। एक दिन उन्होंने कहा भी था, आप भी अपने बाल शॉर्ट क्यों नहीं करा लेती? बुआ जी मुक्त भाव से हंसकर रह गई थीं। सचमुच लंबे काले बालों का यूं ही गर्दन पर लटका ढीला सा जूड़ा बांधने वाली, मेकअप के नाम पर भौहों के बीच छोटी सी लाल बिंदी और क्रीम के साथ जरा सा पाउडर मल लेने वाली, भरे भरे से शरीर वाली बुआ जी उसे अच्छी तो लगती पर उल्टे पल्ले में भी कुछ कुछ बैकवर्ड ही लगती। उनका साड़ी बांधने का, पल्लू लेने का ढंग भी तो मम्मी से कितना अलग था। पर इधर जाने क्या हो गया है, अब बुआ जी उसे ज़्यादा ही अच्छी लगने लगी हैं। बरेली में उनके साथ शॉपिंग करते समय भी उसे जरा सी भी झिझक नहीं हुई थी। गई भी तो अपनी इच्छा से ही थी। अक्सर बुआ जी सबको खिलाने के बाद टेबल तक ना आकर किचन में ही पाटे पर बैठ डोंगों में ही बची सब्जियां लेकर खाने लगती। व्हाट नॉनसेंस बुआ जी, पर उसे अच्छा लगता। और तो और जब किसी की जरा सी गलती पर फूफा जी दहाड़ उठते तो शची के साथ वो भी घबरा कर दुबक जाती। पर जब फूफा जी अपनी गंभीरता का केंचल उतार कर लतीफ़े सुना सुना कर हंसते हंसाते तब तो मुक्त खिलखिलाहटों में मज़ा आता ही था। पर जब डांटते घुड़कते थे तब क्यों उसके मन के किसी कोने में अपार तृप्ति सी होती, जैसे कोई खाली जगह भर रही हो।
एक दिन उसने बुआ जी की चौड़े लाल बॉर्डर की साड़ी पहनी, बिंदी लगाई और उन्हीं से मोटी चोटी लगवाकर कटे बालों का जूड़ा बनवाया। फूफा जी ऑफिस से आए तो एकदम चौंक ही पड़े। संभले तो बोले, अरे शची से पहले तो इसके लिए ही फोटो इकट्ठी करनी पड़ेगी, पता नहीं इसके मम्मी डैडी कैसे सो रहे हैं। शायद पहली बार वो स्टूपिड या नॉनसेंस कहने के बदले कमरे में भाग गई थी और फिर तो साड़ी फाड़ी उतार कर कुर्ता पहनकर ही बाहर आई। बुआ ने भी हमेशा उसे मिनी स्कर्ट और स्लैक्स में देखते रहने पर भी पिछले साल ही उसके लिए मैच देखते रहने के लिए कहा था, पर मम्मी झट से व्हाट नॉनसेंस, वो तो अभी बच्ची है सविता, कहकर रह गई थी। अब फिर उस वाक्य को दोहरा लेने पर उसे जाने क्यों मम्मी पर खींच सी आई। मम्मी की शादी चौबीस साल में हुई है, वे पापा से बस एक साल छोटी हैं। उनकी मम्मी की शादी भी कुछ ऐसी ही उम्र में हुई थी, इसलिए इस उम्र में शादी बस पिछड़े हुए लोग करते हैं। मम्मी की मम्मी उसे वो कभी अच्छी नहीं लगी थी। अब तो खैर अच्छे बुरे लगने का कोई सवाल ही नहीं था। मिनी को उनकी याद मज़े में है। उनमें और मम्मी की पर्सनालिटी में राई रत्ती का ही फ़र्क था। मम्मी के बाद उनकी मम्मी ने बाल कटाए थे, इतने पसंद आ गए थे उन्हें कटे बाल, पर्म भी कराई थी। पर्म किए बालों के बीच पहली बार उन्हें देखकर लगा परी कथाओं की कोई विच बन गई है ग्रैनी। हाँ, मम्मी ने हमेशा उन्हें ग्रैनी ही कहलवाया और मिनी को हमेशा ग्रैनी से शेक हैंड ही करवाया। शेक हैंड तो वो कर लेती थी, पर कहती थी हमेशा उन्हें मम्मी की मम्मी ही। सुना था मम्मी की मम्मी की वजह से ही पापा को शादी के केवल एक साल बाद सर्विस मिल गई थी, मोटी तनख्वाह वाली और एक साल के अंदर डबल इंक्रीमेंट। इसके बाद का दायित्व मम्मी ने स्वयं संभाल लिया था। पापा उसी तरह हैं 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 हंसते रहते। मम्मी पापा में परिहास भी होता तो बस एक एंगल पर, जो कुछ किया है मैंने किया है जी। स्टेशन पर ट्रेन के आते ही उसकी आंखों में आंसू देख पहले तो बुआ चौंक सी गई, पर दूसरे क्षण उसे हृदय से लगा अपने आंसू पोंछने लगी। उसे झिझक भी आ रही थी, कुछ अजीब सी झेप। अपनी याद में उसने कभी भी अपने घर से आते समय बुआ या मम्मी किसी की आंखों में पानी नहीं देखा था। वैसे भी घर में कितने ही मम्मी के फ्रेंड्स, अंकल, आंटियाँ आते जाते रहते थे। उन लोगों के आने के बाद का प्रोग्राम निश्चित रहता। एक दिन पिक्चर, एक दिन पिकनिक और पार्टी, ती, तीसरे दिन गुड बाय के साथ ही कार स्टार्ट हो जाती। दोस्त पापा के हों या उनके, मम्मी संकीर्ण दिमाग वाली नहीं थी, सबको जॉली गुड कंपनी देती थी। वैसे भी पापा तो दिन भर ऑफिस में ही रहते, आने के बाद भी मुश्किल से घंटे दो घंटे ही सबके साथ रह पाते, फिर एक्सक्यूज़ मी कहकर उठ जाते। अपने फर्म में भी पापा जूनियर सीनियर सभी के बीच उतने ही पॉपुलर हैं। सभी अक्सर मिलने गपशप करने चले आते हैं। कुछ देर अगर काम की भी बातें होने लगे तो मम्मी बोर होने लगती हैं। रेस्ट डियर, तुम तो वैसे ही थके हो। हाँ कपूर, कैरम का एक गेम कैसा रहेगा? या फिर चाइनीज़ चेकर उठा लाती। ब्रिज के लिए चार ना होते तो बैडमिंटन या टेनिस। खेल के दौरान लगातार ब्यूटीफुल पार्टनर, लवली शॉट की आवाज़ें गूंजती रहती। एक और चीज़ मम्मी को बहुत पसंद थी, हेलो जुनेजा, आज जल्दी छुट्टी ले लो काम से, हाँ मुझे शॉपिंग करानी है तुम्हें। जुनेजा मुस्कुरा कर श्योर कहता। दूसरे दिन जोशी, तीसरे दिन बरबे। जुनेजा और बरबे को तो उसे अंकल कहने में भी झेप आती थी। पहले जोशी मम्मी से थोड़ा झिझकता था, मिनी के साथ ही ज़्यादा खुल पाता था, पर उस दिन चाइनीज़ चेकर की दूसरी बारी में ही मम्मी ड्रेसअप होकर आ गईं और उनके ये कहते ही ओ हो खूब खेल चल रहा है, जोशी बोला था, लेकिन मज़ा कहाँ आ रहा है आपके बिना। और उसे सेशनल के लिए देर होने लगी थी। मम्मी इज़ देयर सुनते ही मम्मी तुम्हारा फ़ोन है कहते हुए वो चली आई। जब तक बाथरूम से हाथ मुंह धोकर लौटी, मम्मी ऑफिस में पापा से जल्दी आने के लिए फ़ोन कर रही थी। उसे देखते ही बोली, डार्लिंग जल्दी से ड्रेसअप हो जा, किशन अंकल धवल को रिसीव करने आए हैं, आज ही आया है जर्मनी से, क्लार्क्स में बुलाया है डिनर के लिए। किशन अंकल से हाथ मिलाते मिलाते मम्मी एकदम झूल सी गईं। भावोन्माद में कितनी देर तक उन्होंने अंकल का हाथ छोड़ा ही नहीं। उस क्षण वो जैसे निर्णय नहीं कर पा रही थी, मम्मी की बेटी होने पर वो गर्व करे या बार में सैकड़ों आंखें कौतूहल से बस इसी ओर देख रही थीं। पापा उसी तरह हैं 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 हंस रहे थे। उसने धवल को धैर्य से अपना परिचय दिया। तभी मम्मी को धवल का ध्यान आया। Oh you that chubby naughty boy looks like a monster. Kishan uncle भी हो करके हंस पड़े। मम्मी ने हंसते हुए धवल का माथा और गाल इस तरह चूमे जैसे उनका ही कोई सगा इतने दिनों बाद लौटा हो। तभी तो धवल ने बैठते ही कहा था, तुम्हारी मम्मी कितनी स्वीट और लविंग है। फ्लोर शो खत्म हुआ तो जोड़े थिरकने लगे। वो धवल से उसकी विदेश यात्रा के संबंध में पूछ रही थी। धवल उसे स्मार्ट और स्वीट लगा, थोड़ा खिलंदड़ भी। जब उसने बताया कि वो बीए ऑनर्स का एग्ज़ाम देकर आ रही है और पिछली फरवरी में अपने जन्मदिन पर अट्ठारह मोमबत्तियां बुझा चुकी है, तो धवल भौचक रह गया। रियली? ओ गॉड, और मैं तुम्हारे साथ बिल्कुल बच्ची की तरह व्यवहार कर रहा था। कम ऑन धवल, एक डांस हो जाए। मम्मी का सब्र बैठे बैठे समाप्त हो चला था। किशन तो अभी से बूढ़े दिख रहे हैं, and I want a young friend. Sure aunty, कहकर धवल तपाक से उठा और किशन अंकल झेप कर फिर से मुस्कुराने लगे थे। पापा की खोखली हंसी फिर गनगनाई। जाने क्यों पापा के हंसते उसका मूड उखड़ जाता है, वो बिला वजह खींच कर चढ़ जाती है। स्टूपिड। जूस पे बर्फ़ नहीं थी, उसने बुदबुदा कर गिलास मेज पर रख दिया। मम्मी के पैरों की गति आर्केस्ट्रा के साथ तेज होती जा रही थी। मम्मी बड़ी सतर्कता से स्टेप्स ले रही थीं, मानो किसी प्रतियोगिता में प्राइज़ पाने के लिए डांस कर रही हैं। उन्हें तन बदन की सुध न थी। हर दो स्टेप्स के बाद धवल की आंखों में झांकती और उसकी मूक प्रशंसा उन्हें और भी अभिभूत कर देती।
डांस खत्म हुआ और उनके पैर कांप रहे थे। धवल का सहारा लिए किसी तरह हाफती सी आकर बैठ गईं, पर चेहरे पर वही दर्प भरी मुस्कान। वंडरफुल आंटी, थैंक्स। हाफती आवाज़ में वो किशन अंकल से मुस्कुरा कर बोली, सो ओल्ड फ्रेंड, तुम्हें भी ओबलाइज करूं? I dare not. Uncle उसी झेप के साथ मुस्कुराए। श्योर श्योर, हे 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 हे। स्टूपिड। वो एक सांस में सारा फीका जूस गटक गई। बेरा सूप ला रहा था। सुनो ओल्ड मैन, तुम कल सुबह के बदले परसों शाम जा रहे हो। कल शाम अपने तीन पुराने दोस्तों से मिल सकोगे, शर्मा, देसाई और सक्सेना। कुछ नए लोग भी रहेंगे। और हाँ धवल, तुम्हें टाइम से एक घंटा पहले आना है। मैं अपने रिकॉर्ड्स दिखाऊंगी और तुमसे कुछ नए स्टेप्स भी सीखूंगी। सिखाओगे ना? श्योर। मिनी इधर आ, जरा ब्लाउज़ के हुक लगा दे डियर। मम्मी शीशे के सामने खड़ी साड़ी के फॉल्ट ठीक कर रही थी। पापा रहते हैं तो उसे कुछ नहीं करना पड़ता। हनी, तू भी रहना पार्टी में। अच्छा? अरे कहीं दूर जाना है, तू अपने सेशनल्स कर, जब सब आ जाएंगे तब आ जाना बस। कौन सी ड्रेस पहनेगी? मम्मी ने जरा सोचा। हाँ वो स्कर्ट जो मैंने तेरी बर्थडे में बनाई थी, और सुन प्लीज़ जरा ड्राइंग रूम में फ्लावर्स अरेंज कर दे। वॉज में फूल लग गए। मम्मी की साड़ी की क्रीज ठीक कर दी। नारंगी फूलों वाली ग्रे प्रिंट साड़ी, कानों में नारंगी मूंगों वाली बड़ी बड़ी बालियाँ और ढेर सी ऑरेंज चूड़ियाँ और बाएं कान के नीचे एक अधखिला फूल। कंधों पर साइड्स में पिने लगा लगा कर मम्मी की साड़ी एकदम उनके शरीर पर फिट कर दी। मम्मी ने शीशे में नज़र डाली, फिर उसे किस किया। थैंक्स मिनी, जा अब तू भी कपड़े बदल ले। हेलो, ये सक्सेना अंकल हैं। हेलो फ्रेंड्स, देसाई और शर्मा अंकल भी आ गए। गुड इवनिंग सर, जोशी और जुनेजा की जोड़ी है। हेलो, मम्मी की किलकारी। हे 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 हे, पापा स्टूपिड। नो थैंक्स, खाली बियर, चीयर्स। Hello aunty. धवल देर से आने के लिए क्षमा मांग रहा है। पार्टी रौनक पर आ रही है। मम्मी उसे अब तक तीन बार बुलवा चुकी हैं। क्रेजी चाइल्ड। अरे करना क्या है, स्कर्ट पहनकर आ जाती बस। हेलो अंकल। किशन अंकल ने अचकचा कर सिर उठाया और अवाक। उनके साथ ही बहकती ठहाके लगाती आवाज़ें एक हो गईं। नज़रें उठी और जैसे अपलक जड़ गईं। ये ये मिनी है। लहराते रेशमी बालों की जगह संवरा सा बड़ा जूड़ा, चंपे की गमकती वेणी और पिंक शिफॉन की साड़ी पर छह रूबियों जड़ा पेंडेंट। रोशनी के एक लहर सी सबकी आंखों में कौंध गई। She has grown sweetly, Saxena uncle ने प्यार से कहा। अरे ये कब इतनी बड़ी हो गई, पता भी न चला। लो सोम, हम लोग तो बुढ़ों की जमात में आ गए। क्यों? हो हो हो, अरे पापा भी अंकल के साथ हंस रहे हैं, हंसी में कुछ बदलाव सा नहीं। मम्मी भी लंबी स्तब्धता के बाद हंस पड़ी, उनमें भी शायद कुछ बदला था। वातावरण स्वाभाविक हो रहा था। मम्मी ने नए लोगों से परिचय कराया। My daughter Minerva, dressed up like a lady. Hmm, Joshi था।
मैं सरप्राइज़ देना चाहती थी। इस पिंक साड़ी में बिल्कुल स्मैशिंग धवल था। Thanks. How about a dance? वो स्वीकृत में मुस्कुरा दी। Cute girl. धवल सीधा उसकी आंखों में देख रहा था कि मम्मी को देख धवल अचकचाया। आंटी आइए ना। ओह नो डियर, मैं ज़रा किचन सुपरवाइज कर लूँ, टाइम हो रहा है डिनर का। What difference, Mini is there. No Mini. उसकी पलकें उठी पर मम्मी की आंखों को झेल ना पाई। धवल सम्मोहित सा मुस्कुरा रहा था। डांस फ्लोर पर चढ़ते हुए उसने आंखों में एक नमी सी महसूस की। अभी आप सुन रहे थे डॉक्टर सूर्य बालाजी की लिखी हुई कहानी कहाँ तक। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। फिर मिलूंगी किसी अच्छे से लेखक की बढ़िया सी कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो, सुंदर हो, मंगलमय हो।